हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताना जा रहा हूँ कि transformer heat क्यों होता है। बेसिकली ये जो transformer है, मैं ये बता रहा हूँ ई आई कोर वाला। ई आई कोर वाले में ज़्यादा प्रॉब्लम ये हो रही है कि आजकल ई आई कोर में बहुत ज़्यादा लोकल transformer बनाए जा रहे हैं जो हीट हो रहे हैं, उन्हीं में हीटिंग प्रॉब्लम ज़्यादा देखी जा रही है। ई आई कोर वाले transformer में ज़्यादा हीट हो रहे हैं। अभी टोरॉयडल transformer में इतने ज़्यादा एडवांटेज नहीं आए हैं और वो हीट भी कम होता है। ई आई कोर में क्या होता है कि जो transformer जो लोकली आते हैं उसमें दिखा दिया जाता है कि transformer इतना अच्छा है, इतना हैवी है। जैसा कि इमेज में आप देख पा रहे होंगे चौबीस जीरो चौबीस का transformer है। चौबीस जीरो चौबीस का transformer मैंने देखा यूट्यूब में सर्च करके, लोगों ने लिया भी है और उसको टेस्ट किया है, तो बता रहे हैं कि हीट हो रहा है, transformer heat हो रहा है। हीट होने के पहला ही कारण यही होता है कि उसकी जो कोर होती है, उसकी जो ई और आई के जो कोर के शेल होते हैं वो बहुत ज़्यादा ही कम लगाए जाते हैं। उसमें कॉस्टिंग को बचाने के लिए जो कंपनीज क्या करती हैं कि वायर तो डाल देती हैं अच्छा, उन्होंने बोला कि हमने कॉपर का वायर इस्तेमाल किया है, बहुत अच्छा, बिल्कुल ए वन क्वालिटी कॉपर का वायर इस्तेमाल किया है। ठीक है, आपने ए वन क्वालिटी कॉपर इस्तेमाल किया है, आपने अच्छा वायर इस्तेमाल किया है, लेकिन अगर transformer heat होगा तो कॉपर भी जल जाएगा, आप डबल लेयर कॉपर लगा देंगे तो भी जल जाएगा, क्योंकि अगर हीटिंग होगा तो कुछ भी नहीं बचेगा, चाहे आपका एल्यूमिनियम हो चाहे कॉपर हो। इसलिए हीटिंग को दूर करने के लिए उसमें क्या होना चाहिए, एक अच्छी कोर होनी चाहिए। कोई भी कंपनी का transformer आप देखते हैं तो उसमें आप पाते हैं कि बहुत ही बहुत ज़्यादा मोटा होता है उसका साइज़, बहुत ज़्यादा ऊंचा होता है। transformer का ऊंचा तो बना दिया जाता है, लेकिन उसकी जो कोर होती है वो ज़्यादा चौड़ी नहीं होती है। बारह जीरो बारह का transformer लीजिए और चौबीस जीरो चौबीस का transformer लीजिए, उसमें आप मिला के देखिए कि चौबीस जीरो चौबीस के transformer की कोर आधी है बारह जीरो बारह से। बारह जीरो बारह का ही जो मैंने लोकल transformer देखा है उसमें भी काफ़ी अच्छी कोर दी जा रही है। एल्यूमिनियम लेते हैं फिर भी उसमें अच्छी कोर है जो हीट को डिसिपेट कर देती है, हीट को कम कर देती है, जिसके कारण हमारा एल्यूमिनियम का transformer भी काफ़ी अच्छी लाइफ दे देता है। लेकिन जो चौबीस जीरो चौबीस का transformer आ रहा है मार्केट में या फिर बनाया जा रहा है, उसमें चौबीस जीरो चौबीस का आप वाटेज निकालते हैं तो पाँच एम्पियर का transformer भी ढाई सौ वाट तक का हो जाता है आपका। जो मार्केट में आ रहे हैं उसमें कम से कम आप लगा रहे हैं कॉपर वायर, इतना अच्छा वायर इस्तेमाल कर रहे हैं, आप अगर कोर मोटी नहीं देंगे तो उसकी हीट ज़्यादा, बहुत ज़्यादा हीट डिसिपेट नहीं होगी और वो गर्म पड़ेगा। अगर आप चौबीस वाट, चौबीस वोल्ट के transformer से आप देखते हैं पाँच एम्पियर मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको 120 तो ऐसे ही हो जाता है। तो जब आप एक साइड ही 120 वाट लेंगे और दूसरे साइड भी आपका दो 120 वाट हो जाएगा तो चौबीस जीरो चौबीस का transformer आपका 240 वाट का हो जाता है। क्योंकि ढाई सौ वाट, अब ढाई सौ वाट के लिए आप एक इंच और डेढ़ इंच की कोर लगाएंगे तो वो कैसे ही डिसिपेट कर सकेगा और आप कैसे सोच सकेंगे कि बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा। आप देख लेते हैं कि इसमें कॉपर वायर बोल दिया गया है कि यूट्यूब में वीडियोस में कि इसमें बहुत अच्छा कॉपर वायर लगा है, बहुत अच्छे चीज़ लगी है, उसकी कोर का साइज़ बताते ही नहीं, कोर का साइज़ दो इंच रखा है, डेढ़ इंच रखा है, वन पॉइंट सेवन फाइव रखते हैं। भाई कोर का साइज़ अगर ढाई सौ वाट है तो कम से कम ढाई से तीन इंच तो रखिए। पुराने transformer आप देख रहे होंगे, आपने देखा होगा कभी आहूजा का transformer निकालिए या फिर गुरु के transformer जो कि अच्छी कंपनी है, गुरु एक अच्छी कंपनी है जिसको मैंने transformer देखे हैं, बहुत अच्छी कंपनी के रहते हैं, तो उसकी कोर देखिए आप, उसकी कोर एक बिल्कुल शाइनिंग कोर होती है, बहुत अच्छी तरीके से कोर होती है, जिसमें जंग नहीं लगी रहती, बहुत प्लेन कोर होती है, जिसके कारण heat loss कम होता है। और उसके कोर के साथ साथ में आप देख रहे होंगे कि उसका साइज़ जो है, कोर का साइज़ बहुत ही बड़ा होता है, उसका ढाई इंच से तीन इंच होता है ढाई सौ वाट के transformer में। तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आप भले ही एल्यूमिनियम ले लीजिए, कॉपर नहीं लीजिए, आप एल्यूमिनियम ले लीजिए, लेकिन कोर ज़्यादा बड़ी हो उसका उसका transformer की चौड़ाई ज़्यादा हो, वही transformer ज़्यादा heat डिसिपेट करेगा और एल्यूमिनियम वाइंडिंग भी उतना अच्छा परफॉर्मेंस दे देगी आपको जितना कॉपर वाइंडिंग देती है। अगर आप कॉपर लगा देते हैं और कॉपर heat होगा तो वैसे ही वो कॉपर में लॉस ज़्यादा हो जाएँगे और आपका उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं देगी। इसलिए आप एल्यूमिनियम यूज़ कर लीजिए, लेकिन आप उसमें लॉस कम करके रखिए। एल्यूमिनियम यूज़ कर लीजिए, बड़े वाइंडिंग वाला, आपको बड़ा ज़्यादा कोर मिले उसमें, उसको आप इस्तेमाल कर लीजिए, वो ज़्यादा अच्छा होगा। आपके कॉपर के पतले वायर वाला, मोटे वायर वाला भी होगा और उसमें कोर कम होगी तो कोई मतलब नहीं है उस मोटे वायर का। आप डबल लेयर का वायर खुद लगा के देख लीजिए और उसमें देख पा रहे होंगे कि आप जैसे ही वो गर्म होगा तो वायर जलने लगेगा, उसमें heat loss ज़्यादा होने लगेगा। वायर आप कितना ही अच्छा लगा दें, transformer बेसिकली वर्क करता है इंडक्टेंस पे, तो जब उसका इंडक्टेंस सही नहीं होगा, आप उसका heat डिसिपेट नहीं होगा, heat loss सबसे ज़्यादा transformer में होता है, अब उसका heat loss ही ज़्यादा रहेगा तो वाटेज कम कर देगा अपने आप, करंट की कैपेसिटी कम हो जाती है। जैसे ही अब आपका heat loss बढ़ता है, transformer में करंट की कैपेसिटी कम हो जाती है। इसलिए आप अगर चाहते हैं कि करंट की कैपेसिटी अच्छी रहे तो आप ज़्यादा बड़ी कोर वाला ही transformer इस्तेमाल कीजिए, जिससे आपके transformer में कम से कम लॉस होगा। आप खुद दुकान जाकर परचेज़ कीजिए, आप नहीं खरीदिए ऑनलाइन। कोई बोलता है कि ऑनलाइन हमारा इतना अच्छा transformer है, इतनी अच्छी कोर है, आप कोर टेस्ट करके देख लीजिए, नहीं खरीदिए ऑनलाइन। आप दुकान में जाके नॉर्मली परचेज़ कीजिए, आप देखिए कि आपकी कोर कितनी बड़ी है, उसकी साइज़ कितना है। अगर साइज़ अच्छा है तो एल्यूमिनियम वाला भी अच्छा परफॉर्म कर जाएगा, मैंने खुद टेस्ट करके देखा है। आपने खुद देखा होगा कि अगर आप एक नॉर्मल बावन सौ आई सी लीजिए और बिना हीट सिंक के लगा दीजिए, आप ओरिजिनल आईसी भी लेंगे तो भी वो बिना हीट सिंक के लगाएँगे तो आपको कितना परफॉर्म देगी, या फिर बहुत छोटी हीट सिंक लगाएँगे और एक लोकल आईसी लेंगे और बहुत बड़ी हीट सिंक लगाएँगे, दोनों सेम परफॉर्मेंस देगी, क्योंकि heat स्टार्ट होने के बाद उसकी करंट कैपेसिटी कम हो जाती है, करंट बाहर क्षमता कम हो जाती है। इसलिए आप सबसे अच्छा heat डिसिपेट ही यूज़ करते हैं। सबसे देखें तो कितनी बड़ी हीट सिंक लगाते हैं बावन सौ में, कितनी बड़ी हीट सिंक क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि heat कम हो जिसके कारण लॉस कम हो। इस तो transformer में लोहा कम लगाया जा रहा है, transformer में जो कोर है वो कम लगाई जा रही है। वहाँ नहीं देख रहे कि heat loss होगा हमारा तो हमारी कैपेसिटी कम हो जाएगी। वहाँ आपको देखना है कि heat loss होगा हमारा तो वहाँ पे करंट कैपेसिटी हमारी कम हो जाएगी। आप किसी और साइज़ को चाहते हैं कि यह कोर का मैं डेटा निकाल के दूँ कि कितने वाट के लिए कितने इंच की कोर चाहिए, उसके हिसाब से मैं बता दूँगा। मेन पाँच एम्पियर के लिए आपकी दो से तीन इंच की कोर ही बेस्ट होती है, उससे कम कोर है तो आपका पाँच एम्पियर में बहुत ज़्यादा heat डिसिपेट करेगी और आपका transformer गर्म होने लगेगा।